कुछ त्रिकोणमितीय सीमाएँ। Limit theta tends to zero sine theta is equal to zero और कॉस थीटा के लिए भी हम दूसरा थ्योरम देखेंगे कि limit theta tends to zero cos theta is equal to one. इसके लिए हम प्रूफ देखने वाले हैं। तो इसका प्रूफ देखते हैं कि हम इसके लिए एक समकोण त्रिभुज की रचना करते हैं कि माना कि ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि कोण ए जो है यह थीटा है और कोण बी पर यहाँ पर नब्बे अंश का कोण बन रहा है, यहाँ पर समकोण है। तब हम साइन थीटा को लिख सकते हैं। साइन थीटा होता है लंब बटे कर्ण, तो साइन थीटा के लिए लंब हो जाएगा बी सी और कर्ण हो जाएगा ए सी। इसी तरीके से अगर आप कॉस थीटा लेते हैं तो आप लिखते हैं आधार बटे कर्ण, तो कॉस थीटा के लिए आधार है ए बी और कर्ण है ए सी। अब हम इस प्रकार कल्पना करते हैं कि थीटा जो है वो छोटा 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 और छोटा होता जा रहा है। तो इसका मतलब क्या है कि ए बी भुजा जो होगी वो स्थिर रहेगी और बी सी पर जो सी है वो इस प्रकार बदलता जाएगा कि सी धीरे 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 बी की ओर आता जाएगा। और इसके बाद हम देखते हैं कि थीटा जो होता है वो बहुत छोटा हो जाता है और एक ऐसी स्थिति आती है कि ए सी जो है वह ए बी के लगभग बराबर हो जाती है तथा बी सी बहुत छोटा और छोटा और छोटी हो जाएगी। तो इसका मतलब क्या कि जब हम थीटा को ज़ीरो की ओर बढ़ा रहे हैं तब B C upon A C जो है वो ज़ीरो की ओर प्रवृत्त हो रहा है तथा A B upon A C, A B upon A C यह ए की ओर प्रवृत्त हो रहा है। इसलिए हम लिखेंगे कि जब थीटा टेंस टू ज़ीरो है तब sine theta tends to zero होगा और cos theta tends to one. इसका मतलब ये कि हमको जो लिमिट चाहिए था कि limit theta tends to zero sine theta is equal to zero मिल गया आपको और limit theta tends to zero cos theta ये आपको वन मिल जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद हम एक दूसरा प्रमेय देखते हैं कि limit theta tends to zero sine theta upon theta is equal to one होगा, जबकि थीटा जो है वो रेडियन में मापा जा रहा है, है ना। ये है limit theta tends to zero sine theta upon theta, ये आपको वन मिलेगा।
फिर से इसके प्रूफ के लिए हम एक वृत्त बनाते हैं जिसका कि केंद्र ओ है और जिसकी त्रिज्या एक इकाई की है। इसका मतलब है इकाई वृत्त की हम रचना कर रहे हैं। और इसके बाद हम ए ओ बी इस प्रकार एक कोण बना रहे हैं जहाँ पर थीटा जो है वो रेडियन में है और थीटा का जो मान है वो शून्य से पाई बाई टू के बीच में है, है ना। और इस प्रकार ए और बी को हम मिला दे रहे हैं एक रेखाखंड के माध्यम से। ए से ए सी लंब ए ओ खींचिए। इसका मतलब क्या है कि ओ ए जो है, हम ए सी खींच रहे हैं जो कि ओ ए पर लंब है, जिस प्रकार की चित्र में आपको दिखाई दे रहा है। ओ बी को आगे बढ़ाएँ तो ए सी पर मिल जाएगा। तो इस प्रकार ओ बी सी एक सरल रेखा पर स्थित है। तब चित्र से हमको यह स्पष्ट हो जाता है कि त्रिभुज ओ ए बी इसका जो क्षेत्रफल है वो लेस देन होगा या छोटा होगा वृत्तखंड ओ ए बी के क्षेत्रफल से, और वो भी छोटा होगा वृत्तखंड ओ ए सी के क्षेत्रफल से। तो जैसा कि हम जानते हैं कि वृत्तखंड का क्षेत्रफल जो होता है वो एक बटे दो गुना त्रिज्या का वर्ग और गुणा कोण होता है, जहाँ पर कोण जो होता है वो रेडियन में होता है। तो इस प्रकार की जो इनइक्वलिटी है, असमिका जैसा हम बोल सकते हैं इसको, हम मान रखते जाते हैं तो ये आपको मिल जाएगा one by two O A into O B into sine theta is less than one by two O A square into theta less than one by two O A into A C. तो इस प्रकार इसको हम आगे सरल करें तो हमको मिल जाएगा ओ ए और ओ बी दोनों के दोनों, चूंकि इनकी त्रिज्या एक इकाई है तो इसलिए ओ बी और ओ ए और ओ बी इसकी वैल्यू आप वन रख देंगे तो आपको मिल जाएगा one by two into one into one into sine theta is less than one by two into one square into theta is less than one by two one into one into tan theta, क्योंकि टेन थीटा जो है वो C A upon O A है। तो उस प्रकार अगर आप उसका तिर्यक गुणा कर देंगे तो आपको मिल जाएगा ए सी या C A is equal to O A tan theta. O A की वैल्यू है वन, तो मिल जाएगा one into tan theta that is tan theta. तो इस प्रकार one by two one by two one by two तीनों इनइक्वलिटी पर कैंसिल हो जाएगा, तो आपको मिल जाएगा sine theta is less than theta is less than tan theta.
अब साइन थीटा को हम पक्षांतर कर देते हैं तो मिल जाएगा one is less than theta upon sine theta is less than tan theta upon sine theta. तो टेन थीटा वाला जो हिस्सा है tan theta upon sine theta, तो टेन थीटा को sine theta by cos theta लिखा जा सकता है और सरल करने पर आपको मिल जाएगा one is less than theta upon sine theta is less than one upon cos theta. अब इसका हम व्युत्क्रम कर लेते हैं, है ना, उल्टा कर देंगे, अंश को हर में और हर को अंश में कर देंगे तो इनइक्वलिटी बदल जाएगी, तो मिल जाएगा one is greater than sine theta by theta is greater than cos theta. तो इस प्रकार यह हम देखते हैं कि साइन थीटा अपॉन थीटा सदैव एक और कॉस थीटा के बीच में स्थित होता है, है ना। तो जब थीटा टेंस टू ज़ीरो होगा तो कॉस थीटा आपको मिल जाएगा वन, और जब थीटा टेंस टू ज़ीरो होगा तो साइन थीटा अपॉन थीटा एक और एक के बीच में स्थित होगा, और एक और एक के बीच का मतलब एक ही में स्थित होगा। तो इस तरीके से आपको रिजल्ट मिल रहा है कि limit theta tends to zero sine theta upon theta is equal to one. यही आपको प्रूफ करना था और इसी का उपयोग करके हम एक प्रमेय भी बना सकते हैं कि limit theta tends to zero tan theta upon theta, है ना। तो इसके लिए हम प्रूफ देखते हैं कि limit theta tends to zero tan theta upon theta that can be written as tan theta को हम sine theta upon cos theta लिख लेते हैं और दोनों को अलग अलग रूप में लिखते हैं। तो ये आपको मिल जाएगा limit theta tends to zero sine theta upon theta into one upon cos theta. दो अलग अलग पदों का गुणनफल है तो दोनों में लिमिट अलग अलग अप्लाई कर लेते हैं तो मिल जाएगा limit theta tends to zero sine theta upon theta और limit theta tends to zero one upon cos theta. तो इसके पहले हमने जो प्रमेय देखा था कि limit theta tends to zero sine theta upon theta ये वन के इक्वल होता है और limit theta tends to zero cos theta one के इक्वल होता है। वैल्यू पुट करेंगे तो one into one that is one. तो इस प्रकार आपको रिजल्ट मिल रहा है कि limit theta tends to zero tan theta upon theta is equal to one. अगला प्रमेय है कि limit x tends to zero sine inverse x upon x that is equal to one. और इसके बाद हम दूसरा प्रमेय देखेंगे कि लिमिट थीटा या limit x tends to zero tan inverse x upon x is equal to one. तो पहला जो प्रमेय है limit x tends to zero sine inverse x upon x, उसके लिए हम सॉल्व करते हैं कि माना x is equal to sine theta, जब x टेंस टू ज़ीरो होगा तब थीटा टेंस टू ज़ीरो होगा। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं कि limit x tends to zero sine inverse x upon x is equal to limit theta tends to zero sine inverse sine theta upon sine theta.
अब साइन इनवर्स और साइन थीटा एक दूसरे के रेसिप्रोकल है, कैंसिल हो जाएगा और आपको मिल जाएगा limit theta tends to zero theta upon sine theta, ठीक है। तो ये आपको मिल जाएगा वन। तो इस तरीके से हमको यही सिद्ध करना था कि limit x tends to zero sine inverse x upon x is equal to one. अब दूसरा जो हमारा प्रमेय है, इसके लिए हम ये मान करके चलते हैं कि x is equal to tan theta. जब x टेंड्स टू ज़ीरो होगा तब थीटा टेंड्स टू भी ज़ीरो होगा, तो इसलिए हम limit x tends to zero tan inverse x upon x को लिख सकते हैं limit theta tends to zero tan inverse tan theta whole upon tan theta. अब टेन इनवर्स और टेन एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, मिल जाएगा थीटा। तो इस प्रकार आपको मिल रहा है limit theta tends to zero theta upon tan theta और इसकी वैल्यू आपको मिल जाएगी वन। तो इस तरीके से रिजल्ट हमको मिल गया है कि limit x tends to zero tan inverse x upon x is equal to one. यही हमको प्रूफ करना था। तो इससे संबंधित कुछ प्रश्न सरल करके देखते हैं, जिसमें हमें कहा गया है कि सीमाओं के मान ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन है limit x tends to zero sine five x upon two x. तो लास्ट में हमने जो थ्योरम देखा है वो है limit theta tends to zero sine theta upon theta is equal to one, ठीक है। लेकिन यहाँ पर साइन एक्स ना होकर के फाइव एक्स है, तो when x tends to zero है, क्या है, एक्स टेंड्स टू ज़ीरो है, एक्स टेंड्स टू ज़ीरो तो फाइव एक्स ये भी ज़ीरो की ओर टेंड्स करेगा। तो यहाँ पर हमारी जो लिमिट है उसको हम बदल लेते हैं, है ना, और इसको हम लिखेंगे limit five x tends to zero और साइन फाइव एक्स, तो नीचे में भी फाइव एक्स होना चाहिए डिनोमिनेटर में, तो हम एक काम करते हैं फाइव मल्टीप्लाई कर देते हैं और फाइव को डिवाइड कर देते हैं, और ये आपका टू और ये क्वेश्चन का एक्स। तो ये फर्स्ट टू टर्म जो न्यूमरेटर में हम और डिनोमिनेटर में देख रहे हैं उस पर लिमिट अप्लाई हो जाएगी, फाइव बाई टू कॉन्स्टेंट आ जाएगा। आप लिखेंगे limit five x tends to zero, ये मिल जाएगा sine five x upon five x. इस पूरे टर्म की वैल्यू आपको मिल जाएगी वन, है ना। तो ये आप लिखेंगे five by two into one that is five by two. तो इस तरीके से इस क्वेश्चन का जो हमको लिमिट फाइंड करना था Limit x tends to zero sine five x upon two x that is five by two, ये हमको मिल गया। अगला क्वेश्चन लेकर के चल रहे हैं कि limit x tends to zero tan three x minus two x whole upon three x minus sine square x, ये वैल्यू आपको कैलकुलेट करनी है। तो सबसे पहली बात ये कि हमने जो दियो थ्योरम देखा था उसमें है theta tends to zero tan theta upon theta, और साइन थीटा वाला जो क्वेश्चन जो थ्योरम है वो भी है limit theta tends to zero sine theta upon theta, है ना। तो यहाँ पर हमको उस तरीके से फॉर्मेट में इसको लेकर के आना होगा। तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ limit x tends to zero, ये तो एज इट इज़ रहेगा। न्यूमरेटर में हम उसको ऐसा लिख सकते हैं कि tan three x upon x और ये माइनस टू हो जाएगा, है ना। और डिनोमिनेटर में अगेन ये मिल जाएगा three minus sine square x upon x, ठीक है। अब इसके बाद न्यूमरेटर में मैं बनाने की कोशिश करेंगे, ऑब्वियस सी बात है कि टेन थ्री एक्स है तो उसमें हम थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे और थ्री को डिवाइड कर देंगे, तो ये tan three x upon three x हो जाएगा, है ना, और ये माइनस टू। इसी तरीके से डिनोमिनेटर में आ, इसको साइन एक्स अपॉन एक्स कर देते हैं और इसको अलग से साइन एक्स कर देते हैं, ठीक है। अब दोनों न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में अलग अलग टर्म हैं, लिमिट अप्लाई कर देते हैं, तो ये आपको मिल जाएगा न्यूमरेटर में अलग limit, limit x tends to zero, ठीक है, three tan three x upon three x minus two, then whole upon again limit x tends to zero three minus sine x upon x into sine x, ठीक है। अब लिमिट अप्लाई कर देते हैं, tan three x upon three x, अगर एक्स टेंस टू ज़ीरो है तो थ्री एक्स टेंस टू भी ज़ीरो होगा, अलग से लिखने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली वो हमको मिल जाएगा one. So this is three into one three और ये माइनस टू, और डिनोमिनेटर में थ्री तो कांस्टेंट है, और ये साइन थीटा अपॉन थीटा मतलब limit x tends to zero sine x upon x, ये आपको मिल जाएगा वन, और वन इंटू ज़ीरो क्योंकि साइन ज़ीरो की वैल्यू रखोगे तो आपको मिल जाएगा ज़ीरो। तो इस तरीके से थ्री माइनस टू करेंगे तो मिल जाएगा वन और वन अपॉन थ्री। तो यहाँ पर हमको जो रिजल्ट मिला वो यही है कि limit x tends to zero Tan three x minus two x whole upon three x minus sine square x that is equal to one by three, जो कि आंसर चाहिए था वो हमको मिल चुका है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि limit x tends to zero tan theta tan x है सॉरी यहाँ पर tan x minus sine x whole upon x cube ये दिया गया है। फिर से अगर देखा जाए तो डायरेक्टली ये किसी पर्टिकुलर फॉर्मेट को बिलोंग नहीं करता है। सबसे पहला काम ये करेंगे कि टेन थीटा को साइन और कॉस के फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे, जिससे कि ये थोड़ा आसान हो जाएगा प्रोसेस करना। तो मैंने लिखा limit x tends to zero, tan x को लिखा जा सकता है साइन एक्स और ये अपॉन में है cos x minus sine x, then whole upon में है एक्स क्यूब। अब एक काम करते हैं, इन दोनों का एलसीएम ले लेते हैं न्यूमरेटर में, लघुत्तम समापवर्त ले लेते हैं, तो ये limit x tends to zero हो जाएगा। न्यूमरेटर में आपके पास क्वांटिटी होगी sine x minus sine x into cos x, और ये जो कॉस एक्स है इसको डिनोमिनेटर में ले आते हैं, तो ये आपका हो गया x cube into cos x. अब न्यूमरेटर से आप साइन एक्स को कॉमन ले सकते हैं, तो limit x tends to zero sine x, और ये आपको मिल जाएगा वन माइनस कॉस एक्स, और डिनोमिनेटर में again x cube into cos x. अब इसको सरल करने के लिए हम एक काम करते हैं, वन माइनस कॉस एक्स का जो कॉन्जुगेट है उनसे उससे हम मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देते हैं, तो ये हो जाएगा limit x tends to zero sine x one minus cos x, हो जाएगा वन प्लस कॉस एक्स से हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं, और ये अपॉन एक्स क्यूब और ये कॉस एक्स और again one plus cos x. अब इन दोनों टर्म को मल्टीप्लाई कर देंगे वन प्लस कॉस एक्स और वन माइनस कॉस एक्स को, तो यहाँ से आप लिखेंगे limit x tends to zero sine x और one plus cos theta one minus cos theta हो जाएगा वन स्क्वायर या one minus cos square theta, तो ये one minus cos square theta, theta का जगह में यहाँ पर एक्स, ठीक है। फिर इसी तरीके से डिनोमिनेटर में ये आपका हो गया एक्स क्यूब और ये हो गया आपका कॉस एक्स, और वन माइनस कॉस एक्स को हम एज इट इज रखते हैं फिलहाल के लिए वन प्लस कॉस एक्स, ठीक है। और न्यूमरेटर में जो क्वांटिटी है one minus cos square x, वो साइन स्क्वायर एक्स हो जाएगा, और साइन से जब आप उसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपको मिल जाएगा साइन क्यूब एक्स, तो ये हो गया sine cube x upon x cube.
और डिनोमिनेटर में जो क्वांटिटी है है ना, एक बार है कॉस एक्स और एक बार है वन प्लस कॉस एक्स, तो ये आपका हो गया कॉस एक्स और वन प्लस कॉस एक्स। तो ये अब एक काम करते हैं, तीनों को हम अलग अलग लिमिट को हम अलग अलग लिख लेते हैं। Limit x tends to zero है और ये है आपका sine cube x upon x cube. इसके बाद में लिमिट थीटा, थीटा तो नहीं है यहाँ पर, एक्स है, तो आप लिखेंगे limit x tends to zero, ये आपका वन अपॉन कॉस एक्स और उसके बाद अगेन एक लिमिट है, limit x tends to zero one upon one plus cos x. पहला वाला जो आपका टर्म आपको दिखाई दे रहा है इसकी वैल्यू हो जाएगी सीधी वन और इनटू में वन अपॉन कॉस ज़ीरो करेंगे, कॉस ज़ीरो वन होता है, है ना। फिर अगेन ये one upon one plus cos zero करेंगे तो कॉस ज़ीरो होता है वन, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा one upon one into one upon two, multiply करेंगे तो आपको मिल जाएगा वन अपॉन टू और वन अपॉन टू यही इस क्वेश्चन का आंसर है जो कि हमको कैलकुलेट करने के लिए दिया गया था। अगला क्वेश्चन है limit x tends to pi one plus cos x upon tan square x, ये लिमिट हमको कैलकुलेट करना है। तो पहली बात यह कि वन प्लस कॉस एक्स इसको हम सॉल्व करके two cos square x by two ऐसा लिख सकते हैं। तो ये आपको मिल जाएगा directly limit x tends to pi two cos square x upon two then whole upon tan square x. अब टेन स्क्वायर एक्स को हम sine square theta upon cos square theta ऐसा लिख करके सॉल्व करेंगे। तो यहाँ से लिमिट टू जो है वो कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा, तो ये limit x tends to pi और ये है आपका cos square x by two और डिनोमिनेटर में है साइन स्क्वायर एक्स और अपॉन में कॉस स्क्वायर एक्स है, तो वो मल्टीप्लाई होकर के ऊपर चला जाएगा न्यूमरेटर में और आप लिखेंगे कॉस एक्स स्क्वायर है तो यहाँ पर भी आ जाएगा आपका कॉस स्क्वायर एक्स। इसके बाद में डिनोमिनेटर में जो आपका स्क्वायर एक्स है, है ना, इसको हम बाई टू के लिए डिवाइड कर देते हैं, या ये है टू, उसके बाद में limit x tends to pi cos square x by two, sine x equal to होता है two sine x by two cos x by two, तो यहाँ पर हम इसको लिख देंगे two sine square X by two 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 ज़ा फोर हो जाएगा डायरेक्टली, है ना, टू इंटू टू, तो मैं इसको फोर लिख देता हूँ, ये हो गया four. Four sine square x upon two cos square x upon two, और न्यूमरेटर में जो है ये कॉस स्क्वायर एक्स है। तो ये यहाँ पे जो टर्म आपको दिखाई दे रहा है कॉस स्क्वायर एक्स और cos square x, cos square x by two, cos square x by two, ये दोनों टर्म को हम कैंसिल कर देंगे। यहाँ से ये दोनों टर्म कैंसिल हो गए। उसके बाद आगे के टर्म्स को हम सॉल्व करेंगे। अगेन टू बाई फोर हो जाएगा, कांस्टेंट टर्म लिमिट के बाहर आएगा, एक्स टेंस टू पाई। अब मिल रहा है आपको one upon sine square x by two और न्यूमरेटर में है साइन कॉस स्क्वायर एक्स। अब दोनों लिमिट को हम अलग अलग कर लेते हैं सॉल्व। ये टू बाई फोर को आप सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा वन बाई टू और ये आपका limit x tends to pi और ये one upon sine square x by two, ये एक लिमिट हो गया। और दूसरा limit, limit x tends to pi, ये है आपका कॉस स्क्वायर एक्स। अब इसको आगे सॉल्व करते हैं, लिमिट हम सीधे अप्लाई कर देंगे अब, तो ये आपको मिल जाएगा one upon sine square pi by two और यहाँ पर जब आप लिमिट रखेंगे तो कॉस स्क्वायर पाई, ये आपको मिल जाएगा one by two sine square pi by two, pi by two means forty five degree और साइन फोर्टी फाइव होता है वन बाई रूट टू, तो वन बाई रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो आपको मिल जाएगा वन बाई टू, है ना। और कॉस स्क्वायर पाई है तो कॉस पाई की वैल्यू होती है माइनस वन, ये वन बाई टू। उसके बाद आप जब वैल्यू पुट करेंगे sine pi by two, that mean sine ninety degree, sine ninety degree होता है वन, वन का स्क्वायर करेंगे तो आपको मिल जाएगा वन। और कॉस स्क्वायर पाई दिया हुआ है, कॉस पाई होता है माइनस वन, तो हम उसका स्क्वायर लिखेंगे। सॉल्व करने पर अल्टीमेटली आपको मिल जाएगा वन बाई टू। तो इस तरीके से ये है limit x tends to pi one plus cos x upon tan square x is equal to one by two. ये इस क्वेश्चन का आंसर है। अगला प्रश्न दिया गया है कि limit theta tends to zero one minus cos four theta upon one minus cos six theta, ठीक है। इसको सॉल्व करना है। पिछले क्वेश्चन में जो उस तरीके से हमने सॉल्व किया था कि वन माइनस कॉस थीटा ये होता है two sine square theta by two, ठीक है। ये फार्मूला है, आपने ट्रिग्नोमेट्री में इसको पढ़ रखा है। तो यहाँ से, यहाँ से जब इसको पुट करेंगे वैल्यू को तो मिल जाएगा sine limit theta tends to zero, है ना। यहाँ पर थीटा के जगह में फोर थीटा है तो फोर थीटा अपॉन टू करेंगे तो मिल जाएगा टू थीटा। तो सिंपली हम यहाँ पर लिखेंगे two sine square two theta upon two sine square three theta, ठीक है। हाफ हाफ एंगल हो जाएगा। तो ये होगा limit theta tends to zero, two और टू कैंसिल हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर जो क्वांटिटी आपको दिख रही है साइन स्क्वायर टू थीटा, उसको हमको फॉर्म में चेंज करना होगा कि limit theta tends to zero sine theta upon theta, इस फॉर्म पर कन्वर्ट करना होगा। तो इस फॉर्म पर कन्वर्ट करने के लिए ये है आपका साइन टू थीटा, स्क्वायर है इसलिए आप फोर थीटा स्क्वायर को मल्टीप्लाई करेंगे और फोर थीटा स्क्वायर को यहाँ पर डिवाइड करेंगे। इसी तरीके से डिनोमिनेटर में साइन स्क्वायर थ्री थीटा है तो आप इसको लिखेंगे साइन स्क्वायर थ्री थीटा और थ्री थीटा का स्क्वायर हो जाएगा नाइन थीटा स्क्वायर। तो नाइन थीटा स्क्वायर मल्टीप्लाई करेंगे, नाइन थीटा स्क्वायर डिवाइड करेंगे। अब ये जो थीटा स्क्वायर है और ये जो थीटा स्क्वायर है ये दोनों कैंसिल हो जाएगा और लिमिट को हम अलग-अलग कर लेते हैं। तो न्यूमरेटर में अगर थीटा टेंस टू ज़ीरो है तो टू थीटा टेंस टू भी ज़ीरो ही होगा। तो इसको हमने इस तरीके से लिमिट चेंज कर लिया है और ये है आपका sine two theta upon two theta, इसका आप इसको होल स्क्वायर लिख सकते हैं। इसी तरीके से डिनोमिनेटर में जो क्वांटिटी है तो ये हो जाएगा limit theta tends to zero ना हो करके हम इसको three theta tends to zero कर देते हैं। थीटा टेंस टू ज़ीरो होगा तो थ्री थीटा भी टेंस टू ज़ीरो ही होगा। और उसके बाद में ये है आपका sine three theta upon three theta और इसका होल स्क्वायर और इनटू में है फोर बाई नाइन। इसको पहले भी हम लिख सकते थे, theta square theta square cancel हो गया। न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में जो क्वांटिटी मिल रही है उन सब की वैल्यू होगी वन, न्यूमरेटर भी वन और डिनोमिनेटर में भी वन, और ये आपका फोर बाई नाइन। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा फोर बाई नाइन और यही इस क्वेश्चन का आंसर है जो कि हमने सॉल्व करने के लिए दिया गया था। अब एक प्रश्न लेते हैं जो कि इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन से रिलेटेड एक क्वेश्चन है। तो ये है limit x tends to one One minus root x upon cos inverse x और इसका ये स्क्वायर होगा। ये लिमिट हमें आइडेंटिफाई करनी है कि इसका लिमिट क्या होगा। हाँ, सर्वप्रथम हमको ये करना होगा कि ये जो क्वांटिटी आपको दिखाई दे रही है उसमें रेशनलाइजेशन कर सकते हैं, परिमेयकरण कर सकते हैं। तो limit x tends to one, one minus root x upon में है कॉस इनवर्स एक्स और ये स्क्वायर में, तो one plus root x multiply करते हैं और one plus root x divide कर देते हैं। तो इसको जब आप आगे सॉल्व करेंगे तो ये limit x tends to one, one minus root x, one plus root x solve करने पर मिल जाएगा आपको वन माइनस एक्स, और डिनोमिनेटर में है आपका कॉस इनवर्स एक्स, इसका होल स्क्वायर है, और अगेन हमने जो मल्टीप्लाई किया है वन प्लस रूट एक्स। अब हम यहाँ पर प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे, सब्स्टिट्यूशन का उपयोग करेंगे कि यहाँ पर हम x को कॉस थीटा ले लेते हैं। X is equal to cos theta है, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा theta is equal to cos inverse x, ठीक है। और इसके बाद जब हम लिमिट को चेंज करते हैं कि थीटा टेंड्स टू ज़ीरो, ये अगर होगा कब होगा, जब x is equal to one होगा। देखिए यहाँ पर x की जगह में अगर आप वन रखते हैं तो थीटा क्या मिल जाएगा आपको, ज़ीरो मिल जाएगा। तो इस तरीके से हमने इस लिमिट को चेंज कर लिया है। अब इसको आगे सॉल्व करते हैं। लिमिट चेंज करने के बाद थीटा टेंड्स टू ज़ीरो हो जाएगा, जो लिमिट है ये, ये लिख रहे हैं पहले limit x tends to one, one minus x upon cos inverse x इसका स्क्वायर है और वन प्लस रूट एक्स है, ठीक है ना। तो x के जगह में हमको कॉस थीटा लिखना होगा और कॉस इनवर्स एक्स के जगह हमको थीटा लिखना होगा। तो इसका रिप्लेसमेंट हम कर लेते हैं। ये हो गया limit x tends to one था तो ये थीटा टेंड्स टू ज़ीरो हो जाएगा। वन माइनस एक्स तो ये हो जाएगा वन माइनस कॉस थीटा और अपॉन कॉस इनवर्स एक्स तो ये हो जाएगा थीटा है तो इसका स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पर, ये थीटा स्क्वायर क्वेश्चन में दिया गया है। और फिर वन प्लस रूट एक्स है तो आप इसे लिखेंगे one plus root cos x.
एक्स नहीं होगा यहाँ पर, थीटा होगा, ये कॉस थीटा, ये क्वांटिटी हो गई। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। न्यूमरेटर में वन माइनस कॉस थीटा, ये होता है two sine square theta by two, तो वो वैल्यू पुट कर देते हैं। ये is equal to limit theta tends to zero, ये आपको मिल जाएगा two sine square theta by two upon आपका ये थीटा स्क्वायर है, ये थीटा स्क्वायर को हम थीटा स्क्वायर इसी इसी तरह रहने देते हैं, और रूट कॉस थीटा है उसको हम सेपरेट कर लेंगे, तो ये into one upon one upon one plus root cos theta हो जाएगा, इसको अलग और इस टर्म को अलग। अब ध्यान दीजिए कि यहाँ पर sine square theta by two है, तो डिनोमिनेटर में थीटा स्क्वायर अपॉन फोर होना चाहिए, तो फोर को मल्टीप्लाई करेंगे और फोर को डिवाइड करेंगे, है ना। तो ये हो जाएगा limit theta tends to zero two sine square theta upon two, और ये हो गया आपका थीटा स्क्वायर अपॉन फोर और ये इंटू फोर, ठीक है। और इसके बाद में आपका लिमिट को हम अलग कर लेते हैं, limit theta tends to zero one upon one plus root cos theta, तो टू बाई फोर सॉल्व करने पर आपको मिल जाएगा one by two, one by two को आप बाहर लिख सकते हैं, और इसके बाद में है आपका ये limit theta tends to zero है तो theta by two tends to zero भी हो जाएगा, तो उसको भी आप चेंज कर सकते हैं कि theta by two tends to zero, और ये है आपका sine theta by two upon theta by two इसका स्क्वायर, और इन टू है ये limit theta tends to zero one upon one plus root cos x. अगले पेज पर लेकर के चलते हैं इसको और सारी वैल्यूज़ को हम पुट कर देंगे। तो पहला वाला जो हमारा टर्म है इसकी वैल्यू तो डायरेक्टली आइडेंटिटी से वन हो जाएगा, और ये limit theta tends to zero one upon one plus root cos theta, इस पर वैल्यू पुट करते हैं। कॉस ज़ीरो होता है वन, वन का स्क्वायर रूट होता है वन, सॉल्व करेंगे तो ये आपको मिल जाएगा one by two into one by two, solve करने पर आपको मिल जाएगा वन बाई फोर। तो जो क्वेश्चन में हमको क्वेश्चन जो दिया गया था लिमिट सॉल्व करने के लिए कि this Limit x tends to one, one minus root cos x upon cos inverse x square, इसकी वैल्यू आपको मिल गई है वन बाई फोर, जो कि हमको सॉल्व करने के लिए दिया गया था। अनंत पर सीमा तथा अनंत सीमाएँ, limit at infinity and infinite limits. जब हम लिखते हैं एक्स टेंड्स टू इन्फिनाइट, इसका अर्थ है कि एक्स बहुत बड़े मानों को ग्रहण करता है। उदाहरण के लिए अगर हम एक फंक्शन लेकर के चलें f of x is equal to one plus one by x, तो इसके लिए हम एक सारणी बनाते हैं जिसमें प्रत्येक एक्स के संगत हम एफ ऑफ एक्स का मान ज्ञात करेंगे। तो इस प्रकार से एक टेबल है और जब हम x की वैल्यू टेन रखते हैं तो one plus one by ten solve करने पर आपको मिल जाएगा वन बाई वन। इसी तरीके से यदि x की वैल्यू को हम हंड्रेड रखते हैं तो इसकी वैल्यू, फंक्शन की वैल्यू एफ ऑफ एक्स की वैल्यू आपको मिल जाएगी वन पॉइंट ज़ीरो वन। और अगर x की वैल्यू हम वन थाउजेंड, एक हज़ार रख देते हैं तो एफ ऑफ एक्स का मान आपको प्राप्त होता है एक दशमलव शून्य शून्य एक। और इसी तरीके से यदि x का मान हम दस हज़ार रखते हैं तो एफ ऑफ एक्स का मान हमें प्राप्त होता है एक दशमलव शून्य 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 एक। तो इससे यह स्पष्ट है कि जैसे जैसे x बड़े और बड़े मानों को ग्रहण करता है, f ऑफ एक्स एक के निकट और निकट के मानों को ग्रहण करता है। इस स्थिति में हम यह कह सकते हैं कि जैसे जैसे x अनंत की ओर प्रवृत्त होता है, f ऑफ एक्स सीमा एक की ओर प्रवृत्त होता है। तो इसे हम लिखते हैं limit x tends to infinite f of x is equal to one. अब यहाँ पर जो संकेत है limit x tends to infinite f of x is equal to L, इसका क्या अर्थ है ये हम देखते हैं। माना कि एफ ऑफ एक्स एक्स का एक फलन है, यदि x के बड़े और बड़े मानों को ग्रहण करने पर एफ ऑफ एक्स एल के समीप और समीप के मानों को ग्रहण करता है, तब हम कहते हैं कि जैसे जैसे x अनंत की ओर प्रवृत्त होता है एफ ऑफ एक्स सीमा एल की ओर प्रवृत्त होता है, और इसे हम लिखते हैं limit x tends to infinite f of x is equal to L. इसी तरीके से limit x tends to minus infinite f of x is equal to L, इसका हम अर्थ देखते हैं। माना कि एफ ऑफ एक्स एक्स का एक फलन है, यदि x के परिणाम में बड़े से बड़े किंतु ऋणात्मक चिन्ह वाले मानों को ग्रहण करने पर एफ ऑफ एक्स एल के समीप और समीप मानों को ग्रहण करता है, तब हम कहते हैं कि जैसे जैसे x ऋणात्मक अनंत की ओर प्रवृत्त होता है एफ ऑफ एक्स सीमा एल की ओर प्रवृत्त होता है। तो इसे हम लिखते हैं limit x tends to minus infinite f of x is equal to L.
अब आगे हम चलते हैं कुछ प्रश्नों पर, जहाँ पर हम अनंत पर सीमा या अनंत सीमाओं से संबंधित प्रश्नों को सरल करने का प्रयास करेंगे। तो इस प्रकार के क्वेश्चंस में हम कोशिश यह करते हैं कि हर में जो राशि है x, यदि x का मान इन्फिनाइट है तो डिनोमिनेटर से x को हटा दिया जाए, वह विलोपन विधि हो सकती है या कुछ ऐसी प्रक्रिया जो कि सरसमीका को उपयोग करके उस टर्म को कैंसिल कर लिया जाए तो भी हम कैंसिल करेंगे और उसके बाद हम लिमिट अप्लाई करेंगे। तो वन अपॉन इन्फिनाइट ये वैल्यू आपको ज़ीरो मिल जाएगी। तो इसी का हम उपयोग करेंगे और आगे प्रश्नों को सरल करेंगे। तो प्रश्न दिया गया है कि limit x tends to infinite two x square minus three x plus one upon x square minus one. तो देखिए अंश में और हर में पहले हम इसको सरल करेंगे, तो गुणनखंडों में तोड़ेंगे और जो पद विलोपित हो रहे हैं उसका हम विलोपन कर देंगे। ये हो जाएगा limit x tends to infinite और एक काम कर लेते हैं हम, ये जो two x square minus three x plus one है इसको हम ब्रेक डाउन करके देखते हैं। ये हो जाएगा two x square minus two x minus x plus one और अगर फर्स्ट टू टर्म से अगर आप टू एक्स कॉमन लेते हैं तो मिल जाएगा एक्स माइनस वन और लास्ट टू टर्म से अगर आप माइनस वन कॉमन लेते हैं तो मिल जाएगा एक्स माइनस वन। तो एक्स माइनस वन और यहाँ से आपका टू एक्स माइनस वन, इस तरीके से इसका हमने गुणनखंड प्राप्त कर लिया। इसी तरीके से एक्स स्क्वायर माइनस वन जो है ये a plus b into a minus b, इस फॉर्मेट में आप इसको x plus one into x minus one लिख सकते हैं। तो यहाँ पर न्यूमरेटर में डायरेक्टली मैं इसको लिख रहा हूँ, this is x minus one into two x minus one, two x minus one. इस तरीके से डिनोमिनेटर में x minus one into x plus one. अब ये जो राशि है x minus one x minus one दोनों टर्म से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से कैंसिल हो जाएगा, ये और ये। इसके बाद के पदों को हम आगे चल करके सॉल्व करेंगे और लिमिट अप्लाई करके सरल करेंगे। Limit x tends to infinite two x minus one upon x plus one. तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से हम x को ले लेते हैं पहले वैनिश्ड और उसके बाद में इसको कैंसिल करेंगे। तो अगर मैं न्यूमरेटर से x को कॉमन लेता हूँ तो ये मिल जाएगा two minus one upon x और इसी तरीके से डिनोमिनेटर से अगर मैं x को कॉमन लेता हूँ तो मिल जाएगा one plus one by x. अब ये दोनों x cancel हो जाएंगे और उसके बाद आप लिमिट लिखेंगे, limit x tends to infinite Two minus one upon x और one plus one upon x. Numerator और डिनोमिनेटर में दोनों में आप अलग अलग लिमिट अप्लाई कर देंगे और ये हो जाएगा two minus limit x tends to infinite one upon x और इसी तरीके से one plus limit x tends to infinite one upon x. तो one upon x limit x tends to infinite one upon x इसकी वैल्यू होगी ज़ीरो। तो ये आपको मिल जाएगा two minus zero upon one plus zero. Solve करने पर आपको मिल जाएगा two upon one, this is two. तो इस तरीके से प्रश्नों को सरल करना है। लिमिट जहाँ पर x tends to infinite होगा वहाँ पर जो चीज़ें विलोपित हो रही है, जो पद विलोपित हो रही है उसको पहले विलोपन करना है। उसके बाद x को डिनोमिनेटर में हर में लाने का प्रयास करना है ताकि limit x tends to zero one upon x ये आपको ज़ीरो मिल जाए।